नमस्कार, मैं हूं मानसी दवे। fathers day पर Zee Business की इस खास पेशकश में आप सभी का स्वागत है। हमने नए नए पापा की प्लानिंग तो कर ली, लेकिन अब बारी है उन सभी फादर्स के लिए जिन्होंने अब तक अपनी सभी जिम्मेदारियों को निभाया और अब उम्र के उस पड़ाव पर पहुंचे हैं जहां उन्हें ज़रूरत है अपने उन सपनों को पूरा करने की जो जिम्मेदारियों के बोझ में दबकर अब तक अधूरे रह गए हैं। तो पापा के पैसों की प्लानिंग के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं Zee Business के मैनेजिंग एडिटर Anil Singhvi. अनिल जी, स्वागत है आपका। और नए फादर्स के लिए हमने प्लानिंग कर ली है, लेकिन अब हम उन पापा की बात करने जा रहे हैं जो कि अब एक एज, उम्र के उस पड़ाव में पहुंच चुके हैं और अब प्लानिंग के बारे में उन्हें सोचना है, तो उनके लिए प्लानिंग अलग तरीके की होगी।
जी। ज़रूरतें अलग है, प्लानिंग भी अलग होगी।
हम्म हम्म हम्म
आ, क्योंकि आ, जो यंग पापा हैं उनको जिम्मेदारियां अलग तरह की देखनी होती है, और जो थोड़े पुराने से हो गए हैं उनके लिए बजाय फैमिली के अपनी और ज़्यादा देखना होता है।
हम्म हम्म हम्म
ये बड़ा फ़र्क है। जो तीस पैंतीस साल की उम्र में जो लोग हैं और फादर हैं वो अपनी प्लानिंग करें तो उनके लिए फैमिली, आगे का फ्यूचर, रिटायरमेंट वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
हम्म इम्पोर्टेंट, हाँ
जो पचास पचपन साठ की या इसके ऊपर हैं उनके लिए ये अपनी सेफ्टी और अपनी प्लानिंग के हिसाब से ज़्यादा ज़रूरी है। सी, जो सीनियर सिटीजन टाइप हो गए या पचास प्लस हो गए उनको तीन चीज़ें जिसके लिए पैसा चाहिए। एक तो जनरली मेडिकल के खर्चों के लिए, आप कभी भी बीमार पड़ सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, तो और जैसे जैसे उम्र ज़्यादा है बीमारियों के चांसेस भी ज़्यादा है, खर्चे भी ज़्यादा हैं, और वो बीमारियां जल्दी जाती नहीं है।
जी, हम्म
यंग एज में आपकी बीमारियां भी जल्दी चली जाती है, इम्यूनिटी पावर स्ट्रांग होता है, तो इसलिए एक तो आपके लिए वो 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 प्लानिंग करनी ज़रूरी है।
हम्म
आ, दूसरा, आपको रेगुलर इनकम चाहिए, रिटायर हो गए तो, ठीक है ना, रिटायर हो गए तो रेगुलर इनकम चाहिए, तो रेगुलर इनकम भी आपको होनी चाहिए अगर आप रिटायरमेंट के बाद की प्लानिंग कर रहे हैं।
हम्म
और तीसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसके लिए आपको Financial Planning करनी चाहिए, जो सीनियर फादर्स हैं, वो है लाइफ एंजॉय करने के लिए,
हम्म हम्म हाँ,
ज़िंदगी का मज़ा लेने के लिए। और हाँ, वो होता है क्या है मालूम है, पच्चीस तीस साल में जो, जो, हमारे टाइम पे तो थोड़ी शादियाँ जल्दी हो जाती है, पच्चीस छब्बीस साल में तो ऐसा लगता है अभी तक नहीं की, अब तो आजकल तीस पैंतीस नॉर्मल हो गया।
अब सारी जिम्मेदारियां खत्म हुई और अब खुद
तो होता है कि जब है ना आदमी शादी वादी करता है और वो सोचता है कि अरे अभी तो पूरी ज़िंदगी पड़ी, आराम से एंजॉय कर लूँगा ना बाद में, ठीक है, और वो करियर में, फैमिली में या जो भी कंपल्शंस रहे या जो भी है, एंजॉय कर नहीं पाता।
हम्म हम्म
और जब रिटायरमेंट आता तो वो है कि भाई या तो पैसा नहीं है या एनर्जी नहीं है, तो आप फिजिकली भी फिट रहें और पैसे भी रहें, दोनों हो तो फिर आप सोचो जो आप लाइफ एंजॉय करें, तो जीवन का आनंद उठाने के लिए, हाँ, वो वो प्लानिंग बहुत ज़रूरी है।
जी, होनी चाहिए।
तो तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये हाँ।
ठीक है, तो तीनों इंपॉर्टेंट नेसेसिटीज़ हैं, लेकिन इनके लिए कौन सी स्कीम्स हैं जिससे शुरुआत करनी चाहिए?
देखिए, आमतौर पर जो सीनियर सिटीजन्स है या जो सीनियर फादर्स हैं उनको है ना रिस्क कम लेनी है, है ना।
हम्म।
आपने ले ली ना रिस्क, पचास साल साठ साल कर लिया ना उछल कूद जितनी करनी थी, अब शांति से आप है ना अपने पैसों को बचाइए, बड़ा कमाने की मत सोचिए।
जी।
तो इसके लिए थोड़ी स्कीम्स हैं जो मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूँ।
हम्म। हम्म
एक तो सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम्स हैं, उनमें आप पैसा डाल सकते हैं, वो, वो ठीक है ना, वो फिक्स इनकम टाइप हो गया, एफडी टाइप हो गया आपका।
ठीक है। हम्म।
एक प्रधानमंत्री वय वंदना वय वंदन योजना है, वो एक बहुत बढ़िया स्कीम है जिसमें आप पैसा डाल सकते हैं। पोस्ट ऑफिस की मंथली इनकम स्कीम है जहाँ पर इन्वेस्ट किया जा सकता है। ये तीनों के तीनों स्कीम्स ऐसी है जो फिक्स इनकम वाली है, इनके रिटर्न्स फिक्स हैं और रिस्क बहुत कम नहीं के बराबर है।
हम्म। हम्म।
मैं आजकल है ना नहीं है ये तो बोलना ही बंद कर दिया, बहुत कम बोलना शुरू कर दिया, ठीक है।
हम्म।
आ, उसके अलावा आप चाहें तो रेगुलर इनकम के लिए आप डेट फंड से पैसा निकाल सकते हैं। आपको याद होगा हमने जो यंग फादर्स हैं उनको कहा था आप डेट फंड में पैसा रखिए।
जी। हाँ।
तो ये डेट फंड का जो पैसा है आपने कई सालों तक इन्वेस्ट किया है, उसको आपको निकालना कब है?
हम्म।
जब हायर एज में आपको आपने नौकरी वोकरी छोड़ दी, प्रोफेशन छोड़ दिया, रिटायर टाइप हो गए, अब आपको रेगुलर इनकम चाहिए, तो वहाँ से S W P systematic withdrawal plan के जरिए निकालते रहें।
अब विड्रॉ।
और इसके अलावा एक म्यूचुअल फंड्स की मंथली स्कीम प्लान्स भी आते हैं, एम I Ps, M I Ps में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, तो वो भी एक अच्छी ऑप्शन है।
हम्म।
तो ये सारे ऑप्शन हैं जहाँ पर आप जहाँ पर आप इन्वेस्ट कर सकते हैं।
ठीक है Anil ji, senior citizen saving scheme का आपने जिक्र किया, आ, ये क्या है और इसके फायदे क्या हैं?
हम्म। देखिए, सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम आप साठ साल प्लस के हैं बुजुर्ग, तो आप इसमें पैसा लगा सकते हैं, ठीक है, जो रिटायर हैं बेसिकली, तो आ, उनके लिए एक स्कीम बहुत बढ़िया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब इस स्कीम में आप एक हज़ार से लेकर पंद्रह लाख रुपए तक इन्वेस्ट कर सकते हैं और उस पर आपको ब्याज मिलता रहेगा।
हम्म।
लेकिन एटीसी सेक्शन में उसमें छूट जो मिलेगी वो डेढ़ लाख तक की मिलेगी।
हम्म।
आप चाहें तो पंद्रह लाख इन्वेस्ट कीजिए, वो इशू नहीं है, लेकिन छूट डेढ़ लाख की मिलेगी, बाकी साढ़े तेरह लाख रुपए पर जो भी ब्याज वगैरह आएगा वो आपका टैक्सेबल हो जाएगा।
हम्म।
पाँच साल के लिए आमतौर पर ये स्कीम होती है और पाँच साल के बाद आप चाहें तो इसको तीन साल तक के लिए और एक्सटेंड कर सकते हैं, तो मैक्सिमम आठ साल के लिए।
हम्म। हम्म।
तो बेसिकली ये एफडी एक तरह से एफडी का सब्सटीट्यूट है, senior citizen saving scheme, FD मान लीजिए, तो इसमें फिक्स आपको रिटर्न मिलता रहेगा या आता रहेगा, ये एक सिंपल है।
जी। ये सारी स्कीम्स आप बता रहे हैं, इसे हम बिल्कुल जाकर सर्च कर सकते हैं, लेकिन जब आप समझाते हैं तो उसे और ज़्यादा अच्छे से समझ पाते हैं।
और वो बहुत सारी है ना, वो इन्फॉर्मेशन भी बहुत ज़्यादा है।
हाँ, और उसमें उलझ ना जाए इसलिए एक एक करके अगर आपसे हम समझ सकें तो प्रधानमंत्री वय वंदन योजना, इस स्कीम को भी ज़रा आप बताइए।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। इसके लिए भी सिंपल यही है, वय उम्र, वंदन, नमस्कार।
उम्र। हम्म।
जो उम्र दराज लोग हैं, सीनियर सिटीजन, उनको नमस्कार। ये इस योजना का नाम का वो पूरी वो है। साठ साल प्लस जो लोग हैं वो इस स्कीम में पैसा लगा सकते हैं।
हम्म।
अब इसमें एक बढ़िया बात है कि इसमें एज लिमिट नहीं है। आप साठ में लगाओ, पैंसठ में लगाओ, सत्तर में लगाओ, पचहत्तर में, जब लगाना है लगाइए, ठीक है।
हम्म। हम्म।
लेकिन लगाएंगे सिर्फ सीनियर सिटीजन्स, ठीक है। इसमें भी मैक्सिमम आप पंद्रह लाख रुपए तक इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं।
हम्म।
अच्छा, अगर आप हस्बैंड और वाइफ दोनों अलग अलग लगाना चाहते हैं तो भी लगा सकते हैं, और दोनों जॉइंट लगाना चाहते हैं तो भी लगा सकते हैं।
हम्म। ओके।
हाँ, और दोनों जॉइंट लगाएंगे तो भी तीस लाख रुपए तक का आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, पंद्रह प्लस पंद्रह, ठीक है। अब इसमें एक चीज़ जो फ़र्क है वो ये कि इसमें दस साल का लॉक इन पीरियड है। दस साल के लिए मिनिमम इन्वेस्टमेंट करना होता है। जिसे सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में मिनिमम पाँच साल है ना, इसमें दस साल है। लेकिन आपको ब्याज उस पर आता रहेगा हर महीने, तीन महीने, छः महीने, एक साल। आप अपनी फ्रिक्वेंसी डिसाइड कर लीजिए, आपको ब्याज मंथली चाहिए, क्वार्टरली चाहिए, हाफ ईयरली चाहिए, ईयरली चाहिए।
लेकिन लॉक इन
लोग के दस साल आप पैसा लगा के भूल जाइए, ये एक तरह से आपका पैसा फिक्स हो गया ना, आपको ब्याज आता रहेगा रेगुलर इनकम के लिए।
बात सही है। जी। हम्म।
जो रेगुलर इनकम वाला जो पहला फंड है ना कि किस लिए आपको पैसा बचाना है या सीनियर सिटीजन्स की प्लानिंग किस लिए करनी है, तो रेगुलर इनकम यहाँ से आती रहेगी। क्लियर है?
ओके।
तो और सेक्शन एटी सी में इसका आपको बेनिफिट मिल ही जाएगा डेढ़ लाख तक का।
हम्म तो
अब पंद्रह पंद्रह तीस लाख लगा सकते हैं, बेनिफिट डेढ़ डेढ़ लाख का ही मिलेगा बस।
हम्म लेकिन in a way secure scheme बिल्कुल सिक्योर कह सकते हैं।
Secure, एकदम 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 एकदम, यस।
अच्छा, तो इसी की तरह post office monthly income scheme, इसके मायने भी अगर आप समझा सकें।
हम्म हाँ, इसमें एक फ़र्क है, इसमें आपको सीनियर सिटीजन होने की ज़रूरत नहीं है, आप पहले भी लगा सकते हैं।
हम्म।
दस साल की उम्र के ऊपर कोई भी आदमी तो वो इसमें पैसा लगा कर रख सकता है।
ओके।
एम आई पी एक तरह से हर महीने आप पैसा डालते रहें, ठीक है।
हम्म।
और उसके बाद आ, इसमें आप साढ़े चार लाख रुपए तक का पैसा लगा सकते हैं सालाना, और जॉइंट अकाउंट है तो डबल नौ लाख रुपए तक का, ठीक है, नौ लाख।
हम्म। हम्म।
इसका मैच्योरिटी पीरियड है पाँच साल का, और लेकिन इसमें हर पाँच पाँच साल बाद आप चाहें तो रिन्यू कर सकते हैं।
ठीक है। अच्छा।
पाँच साल हो गया, फिर अगले पाँच साल के लिए, फिर अगले पाँच साल के लिए। आ, इसमें लेकिन एक ही दिक्कत है, टैक्स बेनिफिट नहीं मिलता।
हम्म।
एटीसी वाला टैक्स बेनिफिट पोस्ट ऑफिस वाली स्कीम में नहीं है। इस पर जो भी इंटरेस्ट आपको मिलेगा उस पर टैक्स देना पड़ेगा आपको। लेकिन एक फ़ायदा ये कि अगर आपने ऑटो डेबिट करवा दिया तो आपको हर महीने क्वार्टरली अपने आप इंटरेस्ट आपके अकाउंट में आता रहेगा, तो वो वो, वो फैसिलिटी है, लेकिन इसमें टैक्स बेनिफिट नहीं है।
इंटरेस्ट मिलता रहेगा। और एक और केस के लिए सीनियर सिटीजन होने की भी ज़रूरत है, आप पहले भी कर सकते।
हाँ हाँ, पहले से अपनी प्लानिंग के हिसाब से आप पहले ही कर सकते हैं बेसिकली।
ठीक है। अब, अब आप जैसे बता रहे थे सिस्टमेटिक विड्रॉवल प्लान के बारे में, आ, उसकी इम्पोर्टेंस और साथ ही अगर निवेश का नज़रिया बनाकर हम चल रहे हैं तो सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान कैसा है निवेश के नज़रिए से?
हम्म तो देखो, आप विड्रॉल कहाँ से करेंगे?
हम्म।
जहाँ कुछ जमा कराए वही तो विड्रॉ करेंगे।
जमा किया है तभी।
तो, तो इसमें ना ये गलत फहमी ना पालें कि भाई मैं मेरे को विड्रॉल करने के लिए कोई जगह है जहाँ जाके मैं पैसा निकाल, ये वही आदमी कर सकता है जिसने पहले पैसे बचाए।
बिल्कुल।
हाँ, बोले कि सबसे बढ़िया स्कीम तो यही लग रही है, इसमें सीधे जाओ मंथली निकाल लो।
विड्रॉ
एस डब्ल्यू पी ये एस I P का ही भाई है।
जब आपने एसआईपी की है तब एसडब्ल्यूपी करेंगे।
हाँ एस I P invest करवाता है, एस डब्ल्यू पी निकलवाता है।
निकलवाता है।
एस I P का मतलब है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, S W P का मतलब है सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान।
हम्म।
जैसे आप हर महीने हर क्वार्टर आपकी सहूलियत के हिसाब से डिसिप्लिन तरीके से पैसा इन्वेस्ट करते हैं एसआईपी में, वैसे ही एसडब्ल्यूपी में आप अपनी सुविधा के हिसाब से पैसा निकालते हैं।
हम्म। हम्म।
अब इसमें आपको करना क्या है, पहली चीज़ तो पैसा जम, जमा करना है, पैसा इन्वेस्ट करना है।
हम्म। हम्म।
ये आप किसी भी डेट फंड में कर सकते हैं, इक्विटी फंड में कर सकते हैं। देखिए सीनियर सिटीजन है, पचास साठ साल के आप हैं और आपने पच्चीस तीस पैंतीस साल से इन्वेस्ट करना शुरू किया, चाहे आपने इक्विटी में किया हो, चाहे आपने फिक्स इनकम में किया हो, करेक्ट।
हम्म। हम्म।
पैसा तो आपने बचाया, जो बचाया वही निकलेगा।
हम्म। जी।
ये मत सोचिए कि मतलब मेरे को कोई और आके देने वाला और मैं निकालते रहूँ निकालते रहूँ, ऐसा नहीं है।
हम्म।
आपकी बचत ही आपको निकालनी। पहली चीज़ तो ये दिमाग से मैं क्लियर कर लीजिए कि मैंने जो बचा के रखा है अब तक पैसा किसी फंड में, वो मैं निकाल सकता हूँ।
हम्म।
कैसे निकालना है ये आपके ऊपर है। अब कैसे निकालना है, मैं आपको दो चीज़ें डिसाइड करनी है, कितना चाहिए हर महीने, हर क्वार्टर, हर छः महीने, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है आप टाइम फिक्स कर लीजिए।
हम्म।
हर हफ्ते भी कर सकते हैं चाहे तो, ऐसा नहीं है। और कितने समय तक के लिए चाहिए। सपोज आपने है ना बचाए पच्चीस लाख रुपए और आप सोचा हर महीने मुझे तो एक लाख रुपए चाहिए और दस साल तक चाहिए, तो कहाँ से आएंगे?
हम्म। हम्म।
पच्चीस लाख तो खत्म हो जाएंगे आपके दो लाख दो, दो साल में ही, करेक्ट।
हाँ। जी।
तो आपको कितना जमा किया है उस हिसाब से आप कितना निकालना चाहते हैं हर महीने, वो आपको तय करना है, ताकि आपको ये पता रहे कि मेरे इतने समय तक पैसा ये चलने वाला है।
या कितना निकाल सकते हैं, हाँ। ठीक है।
उसमें जो बीच में रिटर्न आएंगे कम ज़्यादा थोड़े बहुत होंगे वो अपनी जगह। और मैं ये सजेस्ट करूँगा जैसे आप विड्रॉल करना शुरू करें, जो भी आपका इक्विटी फंड है सपोज, उसको डेट में शिफ्ट कर दें, हाँ, ताकि आपका फिर है ना नीचे ना जाए पैसा।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
इक्विटी में तो रिस्क है ना हमेशा ऊपर नीचे होने के, तो सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान करने शुरू करने के पहले आपको है ना फिक्स इनकम की तरफ चले जाना है, ताकि आपकी इक्विटी वाली रिस्क खत्म हो जाए।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म।
आपने ले लेनी थी पंद्रह बीस साल जो आपने पैसा लगा के रखा, उसमें जो रिटर्न आना था आ गया।
अब हट जाए वहां से।
अब अब अगर आप समझ ऊपर नीचे करेंगे, पता चला आपने प्लानिंग की कि मुझे पाँच साल तक पैसा मिलेगा और मार्केट ऊपर नीचे हो गया, पचास परसेंट गिर गया समझो, पता चला आपका ढाई साल में पैसा खत्म हो रहा है, तो वो काम नहीं करना है, करेक्ट।
हम्म।
तो एस डब्ल्यू पी में आप अवधि तय करें कितने समय के लिए पैसा चाहिए, और आप ये तय करें कि आ, कितना पैसा आपको हर महीने चाहिए, उस हिसाब से आप शिफ्ट करते रहें, सिंपल।
हम्म। एक बहुत अच्छी बात यहाँ पर आपने आनंद जी बताई, जब एसडब्ल्यूपी की बात कर रहे हैं तो एसआईपी और एसडब्ल्यूपी एक तरह से एक प्रोसेस ही है। एसआईपी की जब शुरुआत कर रहे हैं तब एसडब्ल्यूपी को आप ध्यान में रखें, क्या आपकी ज़रूरतें होने वाली हैं, उस हिसाब से आप जब अपनी ज़िंदगी के शुरुआती दौर में या कह सकते हैं करियर की शुरुआती दौर में है तब एसआईपी करना शुरू कर दें।
हंड्रेड परसेंट यस यस बिल्कुल।
हम्म, तो बिल्कुल हम रेगुलर आय की बात कर रहे हैं, लेकिन अब जब हम सीनियर फादर्स की बात कर रहे हैं तो फिर मेडिकल खर्चों की भी बात हो जाए।
हम्म बिल्कुल मेडिकल खर्चों की बात करते हैं। और इससे पहले एक चीज़ और बता दूं मानसी के आमतौर पर जब ब्याज दरें घटती है तो हम बड़े खुश होते हैं, इक्विटी मार्केट के लिए अच्छा है, ब्याज दरें घट रही है वो।
हम्म। हाँ।
लेकिन उन लोगों का क्या जिन्होंने कभी इक्विटी में नहीं पैसा लगाया, फिक्स इनकम में रखा, तो उनके लिए तो ब्याज कम होगा। तो आपको कुछ इन्वेस्टमेंट ऐसे करने हैं जिनको ब्याज दरें घटने से फ़ायदा हो, और कुछ इन्वेस्टमेंट ऐसे करने हैं जहाँ ब्याज दरें घटे तो भी आपको नुकसान ना हो।
हम्म। हम्म।
ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। पहला, कुछ इन्वेस्टमेंट ऐसे करने हैं जिनको ब्याज दरें घटने से आपको फ़ायदा हो, जैसे कि डेट फंड। जब आप डेट फंड में पैसा लगाते हैं, ब्याज दरें घटती है तो आपके डेट फंड की वैल्यू बढ़ती है।
हम्म।
कुछ इन्वेस्टमेंट ऐसे हों जो ब्याज दरें घटे तो भी आपका ब्याज ना घटे, जैसे कि senior citizen saving scheme 7.45%, प्रधानमंत्री वय वंदन योजना अभी 7.66% है, पोस्ट ऑफिस स्कीम 6.6%। तो आपको ये फिक्स पीपीएफ टाइप हुए, ये सब भी ध्यान में रखनी ज़रूरी है।
हम्म। किसी भी सिचुएशन में आप सुरक्षित रहें।
फिक्स इनकम आती रहे और वो बहुत जल्दी से गिरे ना, ये ध्यान में। अब आइए आप जो बात करें, दूसरा जो पर्पज़ है, एक तो रेगुलर इनकम वाला हो गया सारा, क्लियर है।
हम्म हम्म जी।
ऑप्शन और भी बहुत सारे हैं, मैंने सेलेक्टिवली आपके लिए रखे हैं, देने में पचास दे दूंगा, ठीक है ना।
नहीं, और ये सिलेक्टिव ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी लग रहा है क्योंकि बेनिफिट के हिसाब से भी वो सबसे ज़्यादा लुक्रेटिव लग रहे हैं।
हाँ करेक्ट। अब मेडिकल खर्चे, मेडिकल में आप है ना, एक तो पहले है ना कितना लेना है, क्या क्या लेना है, उससे पहले है ना आप अपने आप खुद को समझो, भाई मेरे मेरी हेल्थ का स्टेटस कैसा है, है ना।
हम्म। हम्म।
तो आप अपनी हेल्थ का ध्यान में रखो और उस हिसाब से आप प्लान करो कि आपको हेल्थ इंश्योरेंस कितना चाहिए, है ना।
हम्म।
मेरे को कि अगर मैं पचास साल की उम्र में फिट हूँ, no BP no sugar nothing, कोई ज़िंदगी में कोई ऑपरेशन नहीं करवाया, कुछ नहीं, रोज योगा है, वो वेजिटेरियन टी टोटलर सब कुछ है, हाँ ठीक है, कम लो, क्या फ़र्क पड़ता है, ठीक है,
हम्म। हम्म। आप अपनी बात कर रहे हैं, आप तो टी टॉटलर भी हैं।
हंड्रेड परसेंट ये सारी मेरी तो थी।
<laughs>
<laughs> लेकिन पॉइंट ये कि इमरजेंसी फंड्स अलग चीज़ है कि इमरजेंसी कोई एक्सीडेंट हो गया, कुछ हो गया, और अचानक से भी बीमारी आती है तो ऐसा नहीं कि नहीं आती।
हम्म।
तो आपको एक तो ये कि जो अगर आपकी हेल्थ इश्यूज हैं तो आपको ज़्यादा मेडिकल इंश्योरेंस चाहिए, हेल्थ इश्यूज नहीं है तब भी चाहिए तो ही।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो एक उस हिसाब से आप अपना प्लान करें कि हेल्थ इंश्योरेंस कितना लेना है, पॉइंट नंबर वन। दूसरा ये कि बीमारी के लिए आपके पास में पैसे होने चाहिए। जो मैंने पिछले शो में आपको कहा था, तीन महीने का कैश रखिए, सीनियर सिटीजन को छः महीने का रखना चाहिए,
जी। वो इमरजेंसी कैश वाली बात जो आप
उनको ज़्यादा रखना है, मिनिमम छः महीने का, छः से Cash
cash, cash in hand. हम्म।
Minimum छः महीने का घर में रखिए। वो कहाँ मतलब कुछ हो गई इमरजेंसी, कहाँ इधर उधर भागेंगे करेंगे, मतलब वो रखना ही चाहिए। तीसरी चीज़ जो सीनियर सिटीजन्स में बड़ी इंपॉर्टेंट है और वो बहुत मुश्किल है आज के बहुत लोगों के लिए कि डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड चलाना नहीं आता, यूज़ नहीं करना चाहता, थोड़े से यूँ लगता है ना अरे अभी अब हो गए ना पचास साठ के, अब पूरी ज़िंदगी नहीं कि अब क्या करना है, वो वो एटीट्यूड होता है ना कि अब क्या करना, नहीं नहीं आना चाहिए, करो मत करो आना चाहिए, एटीएम में जाके पैसे निकालना आना चाहिए।
हम्म। <laughs> हाँ। अटेम्प्ट करना ही है, उसके बाद इजी है बहुत।
कोई बड़े टेक्नोलॉजी का क्या है, जब तक आप इस्तेमाल नहीं करते तब तक बहुत मुश्किल है, और करने के बाद नहीं करेंगे तो मुश्किल है।
हम्म।
फिर लाइफ इतनी आसान हो जाती है ना, फिर ऐसा लगता है अरे इसके बगैर कैसे चल रहा था मेरा।
हाँ हाँ। इसके बिना नहीं चलेगा। हाँ।
आ, एक दिन आप जाइए बैंक जाइए, टोकन लीजिए, लाइन में लगिए, पैसा निकालिए, गिनिए, आइए, उस पूरी प्रोसेस में तीन घंटे लगते हैं, दो घंटे लगते हैं, और जाइए एटीएम में तीन सेकंड में पैसा निकाला बाहर।
बिल्कुल।
करना क्या, ये कार्ड डाला, ये नंबर, ये, लेकिन वो है कि आपकी माइंडसेट होनी चाहिए। तो ये ये इस्तेमाल करना आपको बहुत ज़रूरी है।
हम्म। अनिल जी, अब बात करते हैं विल प्लानिंग की। वसीयत, विल प्लानिंग कितनी इंपॉर्टेंट है?
विल प्लानिंग के पहले है ना, एक जो तीसरा पॉइंट है वो आपने मिस कर दिया।
कौन सा?
देखो हमने क्या बोला, सबसे पहले तो आपको रेगुलर आय चाहिए, दूसरा चाहिए आपको मेडिकल का खर्च, और तीसरा लाइफ एंजॉय करना।
हाँ। हम्म। एंजॉय कैसे करना है, जिंदगी का मजा कैसे लिया जाए?
हाँ, यही प्रॉब्लम है सारे यंगस्टर्स के। अब मानसी एकदम आप परफेक्ट जनरेशन में <laughs> सारे लोग यही सोचते हैं, लाइफ एंजॉय करने के बारे में कोई नहीं सोचता है।
नहीं नहीं। हाँ।
हाँ, तो लाइफ कैसे एंजॉय करेंगे?
<laughs> जी।
तो सबसे पहली चीज़ आपको लाइफ एंजॉय में करने में एक सवाल का जवाब अपने आप से लेना है।
हम्म हम्म।
जब आप पचास पचपन
पहले तो इसी एज से सोचना शुरू कर देना है।
<laughs> जिस भी एज में सोचे, जिस सपोज रिटायरमेंट प्लानिंग कर रहे हैं या पचास पचपन साठ के हैं, ये डिसाइड करके और कितना जीना है।
हाँ। हम्म।
ये है ना, दिमाग से निकाल दीजिए मैं तो कभी ऊपर जाने वाला नहीं, जाना सबको है, कब जाना ये नहीं पता, लेकिन आप कम से कम ये तो सोचो नहीं कि मुझे कब जाना है।
हम्म। हम्म।
अभी बोलेंगे यार ये क्या प्लानिंग है, ऐसे भी कोई सोचता है कि हाँ सोचना पड़ता है ऐसे। ये जब सोचोगे ना, अरे आप देखो जो मजा आएगा। तो पहली चीज़ तो ये डिसाइड करिए, जैसे पचास साल की उम्र है, अब और कितना जीना, पच्चीस बीस तीस, आपकी मर्जी, आप डिसाइड करिए।
हम्म। हम्म।
आपको सौ जीना है सौ मान के चलिए, ठीक है।
हम्म।
पहला ये समझिए, समझिए आपने डिसाइड किया मैं अस्सी तक जीऊँगा, मैं अभी पचास हूँ, तीस साल और जीऊँगा।
हम्म।
अब आपको क्या करना है, आपके पास जो कुछ है जेब में, जो इन्वेस्टमेंट, आपकी प्रॉपर्टी, ये वो सब कुछ, बैंक बैलेंस।
हम्म। हम्म।
उसके बाद दूसरी चीज़ आपको ये तय करनी है कि मेरे जाने के बाद मुझे पीछे वालों के लिए कितना छोड़ना है, मेरे बच्चों के लिए, मेरी फैमिली के लिए, ठीक है।
हाँ। जिम्मेदारी।
सपोज आप, आपकी वेल्थ है पाँच करोड़ की फॉर एग्जांपल, आप डिसाइड कर लो मुझे मेरे बच्चों के लिए कितना छोड़ना है।
हम्म।
पता चले आपके बच्चे बहुत नालायक है तो आपको वो पाँच के पाँच ही छोड़ के जाने हैं तो अलग बात है, करेक्ट।
हाँ हाँ।
और या आपको लगता है कि मेरे बच्चे तो मेरे से ज़्यादा होनहार है, उनको तो ज़रूरत ही नहीं मेरी, तो आपको कुछ छोड़ना ही क्यों है।
हम्म। जी।
अब ये दो चीज़ हो गई। तो अब जो पैसे बचे ना आपको बच्चे को छोड़ने के, जो पीछे छोड़ने जाने, वो पैसे आपको खर्च करने हैं मरने के पहले,
एंजॉय।
एंजॉय। अब उसकी प्लानिंग करिए कि ये बचा हुआ पैसा मेरे जाने के पहले खर्च हो जाना चाहिए, ठीक है, क्लियर है।
हाँ।
अब आप कहेंगे मैंने तो सोचा था मैं सत्तर में ही चले जाऊंगा, सत्तर की बजाय अस्सी हो गया तो, तो जो जिन बच्चों के लिए छोड़ा वो भी यूज़ कर लो, आप ही का तो कमाया हुआ है भाई।
हम्म। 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 अनिल जी, यहाँ पर मैं चाहूंगी कि आप सीनियर सिटीजन्स को किराए भी दें। एक एज के बाद वो कटौती के बारे में सोचते हैं, तो अगर तब फिर
ना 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 नहीं, ये आपका पैसा है, आपको यही एंजॉय करके जाना है।
एग्जैक्टली।
देखिए पैसे के तीन ही तरीके हैं, भोग, दान, नाश।
हाँ।
या तो आप उसका भोग करें, यूज़ करें, या उसको चैरिटी में दान दे दें लोगों को, या वो अपने आप पड़ा पड़ा खत्म होगा, नाश होगा उसका।
हम्म। हम्म।
ये तीस के अलावा चौथा कोई तरीका नहीं है, ठीक है ना।
हम्म।
तो भोग तो करो, आपने कमाए पैसे, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो, तो अब आपने ये डिसाइड कर लिया भाई मुझे इतने छोड़ के जाने हैं बच्चों के लिए, उसके बाद बचे हुए पैसे को आप प्लान कर लो कि अगले 20 साल में मुझे ये 2 करोड़, 3 करोड़, 4 करोड़ घूमने फिरने में जो मेरे शौक है, जो मेरे ये जो काम लाइफ में नहीं कर पाया करना चाहता हूँ उसमें,
हम्म। सही बात और अभी नहीं करेंगे तो फिर कब?
हाँ बस ठीक है।
हम्म।
ये प्लानिंग सबको करनी चाहिए। उसके बाद आप देखिए लाइफ जो मज़ेदार होगी, ब्यूटीफुल होगी, आप टेंशन फ्री हो जाएंगे। नहीं तो क्या है, 50 में भी वही हाय हाय, 60 में भी वही हाय हाय, 30 में भी वही हाय हाय, तो छोड़ो ना, करो आप तो बिंदास, ठीक है।
ठीक है।
अब आपके सवाल पे आता हूँ, will planning.
Will planning.
Will का मतलब वसीयत।
हम्म।
वसीयत जरूर बनानी चाहिए, सबको बनानी चाहिए।
हम्म।
आ, इसलिए बनानी चाहिए कि ता, ताकि है ना आपके पीछे आपका नाम खराब ना हो। ये, ये, ये बहुत ज़रूरी है।
कुछ करके नहीं गए।
पता चला कि मतलब है ना आपके सामने तो आपके बच्चे ज़िंदगी भर एकदम अच्छे से रहे, पीछे जाते ही जूते निकाल लिए एक दूसरे के अपने कि मेरे को इतना, मेरे को इतना, सीधा बंटवारा करके जाओ ना भाई, आपका पैसा है, आप छोड़ के जा रहे हो।
हाँ।
या तो आपके बहुत बढ़िया संस्कार दिए हुए हैं कि एक दूसरे पे वो मतलब सेक्रीफाइस कर लेंगे, उतना भरोसा हो तब तो आपकी मर्जी, बट will planning ज़रूर होनी चाहिए आपकी।
हम्म। हाँ।
उससे क्या होता है, दो चीज़ें हैं मानसी, एक तो आपके पास है क्या क्या, उसकी आपके पास लिस्ट हो जाएगी, मेरे पास इतनी प्रॉपर्टी है, इतना पैसा है, ये है वो है, वो प्लानिंग करके आप अपने बच्चों के नाम पर या जिसके भी नाम पे आपको, अपने कुत्ते के, बिल्ली के नाम पर, वाइफ के नाम पे, बच्चों के, जिसके नाम पे आपको छोड़नी है, मैं ये नहीं कह रहा किसके नाम पे छोड़ना, सबकी अपनी अपनी मर्जी है, लेकिन वो बना लीजिए विल।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म हम्म।
विल बनाने के बाद आप चाहें तो इसे कभी भी बदल सकते हैं, समय समय पर अपडेट भी करते रहें, ठीक है। हाथ से लिख सकते हैं, कंप्यूटराइज पहले टाइप होती थी, आजकल कंप्यूटराइज भी कर सकते हैं, लेकिन इसको अपडेट करते रहें। जैसे आपके पास कुछ बड़ी प्रॉपर्टी और आ गई या कुछ चेंजेस हो गए, अपडेट कर लीजिए। एक बार बनाने के बाद आप हर महीने विल बनाइए ना, कौन रोकता है?
आपकी ही है।
हाँ, आप ही किए। और इसको रजिस्ट्री करवा लीजिए, सब रजिस्ट्रार के पास जाकर रजिस्ट्री होती है, जाइए रजिस्ट्री करवा लीजिए, ताकि आपकी विल भी एकदम रजिस्टर्ड है, कोई दिक्कत ही नहीं है, है ना।
हम्म।
तो ये, ये, ये प्रोसेस जरूर करना चाहिए, ताकि आपके जाने के बाद समाज में, घर में आपकी इज्जत बनी रहे, आपके बच्चे लड़ झगड़ के आपका नाम खराब ना करें आपके प्रॉपर्टी के चक्कर में, इसलिए ये विल जरूर बना लीजिए।
ठीक है। ठीक है। और ये एक्टिविटी होनी भी चाहिए और इनफैक्ट जैसे आप बता रहे हैं कि जितनी चाहे आप उसमें चेंजेस कर सकते हैं, जब चाहे आप कर सकते हैं।
हंड्रेड परसेंट हर बार मैं रोज बदलो, कौन मना करता है।
<laughs>
हाँ मतलब, लेकिन साल छः महीने में एक आध बार रिव्यू कर लेना चाहिए।
बिल्कुल। अनिल जी, अब एक और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ नई जनरेशन के लिए, उनको आप क्या राय देंगे?
नहीं, मैं नई जनरेशन के लिए आ, पुरानी जनरेशन को राय दूंगा।
अच्छा।
हाँ, क्योंकि देखो आज आ, आ, हमने जो सीखा है, हमारी जिम्मेदारी, हम भी हमारी नेक्स्ट जनरेशन को कुछ सीखा है।
हम्म।
जो मैंने मेरे फादर से सीखा है वो मैं बताना चाहता हूँ।
हम्म।
मेरे फादर बैंक मैनेजर थे और उन्होंने बचपन से हमें एक चीज़ सिखाई कि हिसाब रखिए, आप कहाँ क्या खर्चा कर रहे हैं, किसको क्या दे रहे हैं, किससे क्या ले रहे हैं, इसका हिसाब ज़रूर रखना चाहिए।
हम्म।
इससे क्या आदमी एक तो डिसिप्लिन होता है, आपकी याददाश्त रहती है, और आप खर्चा आलतू फालतू कर रहे हो नहीं कर रहे हो।
हम्म।
एक बार जब खर्चा कर दिया कर दिया, जब लिखने बैठते ना तो एक बार फिर से अगर आपने फालतू खर्चा किया तो दिल में आता है ये नहीं करता तो ठीक था।
ये नहीं होना चाहिए था। हाँ।
और उन्होंने हम, हमें तो एक और बढ़िया इंटरेस्टिंग चीज़ है कि आप खर्चा करिए, हिसाब ला के मुझे दिखाइए, मैं आपको पैसे भी रियम्बर्स कर दूंगा। तो हमारे वो पैसे बच जाते थे। तो उसके साथ साथ तो एक तो खर्चों का हिसाब रखने की आदत और दूसरी आदत पड़ गई सेविंग की, बचत भी होने लगी, तो बचत की आदत पड़ गई।
हम्म।
अब बचत होने लगी और पैसे आ रहे हैं, तो हमें फादर ने तीसरी चीज़ सिखाई कि जाओ अपना पैसा ये तुम्हारी बचत का तुम बैंक अकाउंट में डाल के आओ। तो हम बैंक में जाने लगे।
अच्छा।
तो बचपन से बैंक में जाने की आदत, तो वो एक बैंक का डर, क्योंकि हर आदमी जो भी पहली बार बैंक में जाता है वो स्लिप बुक या चेक बुक गलत ही भरेगा। पहला चेक किसी का सही नहीं हुआ आज तक, ठीक है, तो वो होता ही है हंड्रेड परसेंट।
हम्म।
वो आपकी आदत, आदत अगर पांचवी छठी क्लास से, आठवीं क्लास से, दसवीं क्लास से पड़ गई तो पता चला तीस साल की उम्र में पहली बार बैंक जा रहे थे लोग।
हम्म।
तो आपको अब तो ठीक है नेट बैंकिंग वगैरह होने लगी, अलग बात है, बट पॉइंट ये कि आपको वो बैंकिंग ट्रांजैक्शन की सिस्टम आनी चाहिए।
हम्म।
ये चीज़ आप अपने बच्चों को सिखाइए
अनिल जी, आप ऐसे गोल सेट कर देते हैं ना, अब मेरे मन में भी आ रहा है कि मैं भी जाकर अपने भाई को ये सिखाऊं।
हंड्रेड परसेंट बिल्कुल करना ही चाहिए। तो उससे क्या होगा कि वो सेल्फ डिपेंडेंट होंगे, खर्चे कंट्रोल में, लिखने की आदत, हिसाब रखने की आदत बहुत काम आती है।
हम्म। हम्म।
हम तो कहते हैं कि वो पहले लिखो और पीछे दे, भूल पड़े तो कागज़ से ले। तो आपका लिखा हुआ है तो आपको कभी भी रिमाइंड हो तुरंत आपके सामने, है ना।
आप, आपके पास है,
और तीसरा, आप खर्चे लिमिट में करेंगे। चौथा, आपकी सेविंग की आदत पड़ेगी। सेविंग के बाद आपकी इन्वेस्टमेंट। एक बार आपने बैंकिंग शुरू की, फिर आपको पता चलेगा बैंक के बाद आपको आसानी से जब बच्चों को पता चलेगा कि आप अरे पैसे रखने में और पैसे आते हैं, ब्याज आता है, तो अपने आप उसको इन्वेस्टमेंट सिखाना ईजी हो जाएगा।
उसकी कीमत भी करेंगे वो।
हाँ, और उसको इन्वेस्टमेंट सिखाना भी ईजी हो जाएगा। तो ये करिए बस सिंपल।
ठीक है,
मैं इसमें तो मेरा कुछ भी नहीं, जो मुझे मेरे फादर ने सिखाया वही मैं आपको बता रहा हूँ। ये तो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है लाइफ का, जो आपको हमेशा अपने बच्चों को ज़रूर देना चाहिए।
नहीं ये भी अनिल जी, व्यूअर्स के आप इतने चहीते इसलिए हैं क्योंकि कोई भी मौका, कोई भी रिश्ता, उसे जोड़कर आप सबसे इम्पोर्टेंट बात जो कि Financial Planning की बात है, जो हर कोई सोचता है लेकिन इतनी सारी उलझने हैं, उसको सुलझाते हैं। fathers day का मौका है और आप यहाँ पर Financial Planning, और वो भी दो भाग में है, जो नए पिता जो बने हैं उनके लिए और साथ ही जो सीनियर सिटीजन है उनके लिए बता रहे हैं, वो भी इतने विस्तार से इतनी सारी चीज़ें।
नहीं, <laughs> absolutely.
शुक्रिया ये तमाम जानकारी के लिए, हमारे साथ जुड़ने के लिए।
Thank you, thank you Mansi.
तो चलिए हमारी इस खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको यहाँ पर ढेर सारी जानकारी मिली होगी। बने रहें Zee Business के साथ। नमस्कार।